परसो की घटना है आसाम की, आसाम के एक IPS टे डियाईजी रहें के बहुत तेज तर्रार आफसर लेकिन पुरी सरीर में क्या हो गया था फैल गया था, दो दिन पहले उनकी देथ हो गया उनकी वाइफ की, तो डॉक्टर और नर्सेश थी, तो डियाईजी जो आप IPS अधिकारी तो बाहर जाईए, तो यह अब अपनी पत्नी के ले कुछ पढ़ाना करने हैं, अब बेट पे उनकी पत्नी देथ कर गई थी, वो अपने सर्विस डिवालबर को लिकाल के खुर गोली मार लिया उसी बेट पे चलिए, तो अनमेचियोर सेल जो बनते हैं, तो हर सेल का अंदर का DNA, अनमेचियोर सेल को आदेश देता है कि अपने आपको मार लो, अब बताओ, आप लोको पढ़ा दिये हैं, DNA किसको आदेश देता होगा कि इस सेल को मार ला लो, लाइसोसम को, किसे करता होगा, कलपना कीजिए कि उससरा अनमेचियोर सेल है, उसमें लाइसोसम ही नहीं ह तो कई बार कुछ ऐसे हमारे सरीर में changing होते हैं हमारे सरीर में दीन भर में असंख संख्या में unmature cell बनते रहते हैं बट उसका DNA उसे आदेश देता है कि खुद को मार लो और DNA बाकी के cell को करता है कि इसकी blood supply रोक देना तो दो तरीके से unmature cell को मारा जाता है एक उसका DNA खुद आदेश देता है दूसरा अगल बगल के cell उसकी blood supply रोक देते हैं लेकिन कुछ ऐसे DNA होते हैं जो बहुत धीट होते हैं सब वो unmature cell को मरने का आदेश देते ही नहीं है बलकि उसे अपना खुद का blood supply के लिए नस निकाल द कर लेते हैं से उसमें से अपना blood supply का निर्माण खुद कर लेते हैं साइड में अगर blood supply जा रहा है ना उसी में से ले लेगा यहां पर अपना मरेगा और blood supply का भी इंतजाम कर लिया अब चोकि यह unmature cell है तो unmature cell के reproduction में जादे टाइम नहीं लगेगा फटा-फटा-फटा- नहीं समझें जो का है उसमझें यहां पर लेकिन अगर mature रोटी बनानी है तो time किसमें लगेगा? Mature रोटी में यहां नहीं समझें तो cell जो बनता है cancer cell वो mature या unmature? क्या उसका DNA उसे मारने का अधेश देता है? अब blood supply कट गया रहता हूँ चटा अपना blood supply चालू कर लेता है अब चुकि वो क्या है? unmature है तो उसमें reproduction बड़ी तेजी से होगा क्या होगा? बहुत तेजी से होगा तो बहुत तेजी से फैलने लगेगा अब आप बताईए इसी class में suppose किजिए कि कोई unmature भी दियार्थी आजए class 2 का, class 3 का वो करा कुछ बुझाएगा हम लोग पढ़ाएंगे तो उपर से निकलेगा वहाँ पर और उसकी संख्या लगतार बढ़ने लगेगा तार बढ़ने लगेगा और फटा फट बढ़े वो आज दोस्ट होए कल पचास हो जाए पर सौ हो जाए उसको है तो इस class में आप लोगों के बैठने का जगा नहीं बचेगा नहीं तो फिर आप लोगों को आरसा होगा दिक्कत सकेत होगा दिक्कत होगा यहां पर से नौर्मल सेल को डिष्टब कर देते हैं नर्मल सेल को क्या करेंगे अब कलपना करिए कि हर्ट है हमारा हर्ट इस यह उपर कोई सेल की जरूद नहीं वहां जाके बढ़िए जाए पैटिया है कैंसर है तो अब आपना पूरा खंदान बनाले होट उसको गरी आएगा चोटा कहीं का ही यहां के काई भूइठा है तो कहता हम ना सुन तो क्यों कि वहाँ अपना कोलोनी बना लेगा होट को धड़कने में दिक्कत होगा थोड़ा बहुत दिक्कत होते होते एक दिन लगेगा इसको होटे ब्लॉक कर देगा घूज गया होट रेप्लीकेट हो अधर रीप्रोडच्शन यानी रेप्लीकेशन सेम चीज का बना क्या लताओ ऐलस्केत तो ब्रेन में दिक्कत होगा की नहीं होगा अब जब ब्रेन में दिक्कत होगा वहां बहुत सारे सेल अपस में बनने польз लगेंगे तो वो एक गांड बनने लगेगा का तो नहीं पर भी अगर बहुत सारे सेल उख्षा मीं अकथा हो गांत तो क्फो बस्टा आहे कोहां ऐसी चाहिए हाँ आख मार दिचाहिए कुछ पoured रट जॉप जाए रह आख इकए खतरनाक विशा है तो ब्रेन में होगा तो ब्रेन में होगा, तो ब्रेन में तो हर जगा केवल supply गया हुआ है, अब वहाँ गाठ बनने लगेगा, तो किसी ना किसी supply को दबा देगा, जिस supply को दबाएगा, वो चीजे changing होने लगेगी, तो कभी लगवा मारेगा, कभी paralysis होगा, कभी कुछ होने लगेगा, कुछ होने लगे अब कौन सा doctor operation के time पे, suppose किजिए, कि किसी के हाथ में यहाँ पे cancerous cell है, बेकुप पीछे जाओ, अगर मान के चलिए हाथ में क्या है, cancerous cell है, तो doctor क्या करेगा, यहाँ से tumor निकाल देगा, लेकिन क्या कोशी का दिखाई देती है, वो microscope से भी नहीं देख पाएगा, operation के time पे, तो अंदास से doctor क्या करता है, निकाल देता है, लेकिन उसमें अगर यह ko-go बच गया, एक ठोबी बच गया, फिर पूरा फ़ल जाएगा, फ़ल जागा कि नहीं फ़ल जाएगा, तो brain में भी जब tumor होता है, doctor operation करके brain tumor को निकाल देता है, लेकिन अगर यह ko-go बच गया, फिर घंदान चाप देगा, अब जब तक brain tumor रहेगा, तब तक उसके सरीर में कोई ना कोई changing लाएगा यहाँ पर, brain disturb करेगा वहाँ पर, अभी परसो की घटना है, असम की, असम के एक IPS थे, DIG rank के बहुत तेज तरार अफसर थे, असम का एक कहा का, बहुत काबिल उन्हें पती एवार्ड मिला था, बहुत अच्छे थे, सख्त कड़क मिजाच के IPS अधिकारी, DIG rank तक पर थे वहाँ पर, और बहुत DIG से भी साथ ऊपर rank के थे, अब हमको exact rank नहीं रहे, उनकी वाइफ को ब्रेन में वही वाला सेल आ गया, unmature और बहुत तेजी से replicate करने वाला, अब बेट के tumor बना लिया, गाठ बना लिया, अब उसमें डिक्कत होने लगा, तो कभी एक हाथ इधर काम नहीं कर रहा है, कभी कुछ काम नहीं कर रहा है, तो operation करके हटा दिया गया, लेकिन क्या कीजेगा, डॉक्टर तो अपने और से पूरी कोसिस करता है, लेकिन पूरी सरीर म उनको DIG, जो आप IPS अधिकारी दोने नहीं कहा था, बाहर जाइए, मुझे अब अपनी पत्नी के लिए कुछ परार्थना करनी है, और बेट पे उनकी पत्नी देथ कर गई थी, वो अपने service revolver को लिकाल के खुद गोली मार लिया, उसी बेट पे चले, अमूमन जो बहुत सक् इनसान होता है न, बहुत, देखिए का कुछ-कुछ आदमी बहुत सक्त होगा, अदम, discipline, time work, खास करके, police और military में देखे, ये लोग किसी से लगाओ भी बहुत गहरा कर लेते हैं, सक्त इनसान को जल्दी किसी से लगाओ नहीं होगा, अगर लगाओ होगा भी न, तुसे इत इसा नो हो, लेकिन जीवन है ये, बड़ा उट-पटांग चीज हो गया यहाँ पर, और खान-पान में कौन सा ऐसा मसाला हम लोग खा रहे हैं, क्या खा रहे हैं, किसी को नहीं पता चल रहा है, तो cancer कहीं भी हो सकता है, बट कोई भीमारी आपको पता है, अगर brain में जाती है बहुत disturb कर देती है, अब देखें, अब डॉक्टर तब क्या करें, किसी cancer का अगर operation करेगा, तो डॉक्टर को तो दिखी नहीं रहा है, वो तो अंदास से निकाल रहा है, कि इसमें से तो हमने निकाल दिया, लेकिन वो कहां गया होगा किसी को नहीं पता है, पता है, नहीं, तब डॉक्टर क्या करता है, जिस एरिया में cancer का operation किया है, उस एरिया में gamma rage, या बहुत high power का x-ray, या high power का x-ray, हम लोग को तो normal power का x-ray लगता है, तो छेद के hot dvd का photo निकाल लेता है, high power का x-ray, अब यहां operation किया है, तो इससे जादे दूर तक क्या करेगा, ले जाएगा, या क्या मारेगा, x-ray मारेगा, 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, उसको कहते है, cycle, 8 cycle देना है, 16 cycle देना है, 32 cycle देना है, जोल जाता है वहाँ पे, एदम high power, जिसको देहात में लोग कहते है, इससे कईया हुआ है, तो डॉक्टर अंदाजा में लगा रहा है, सोचिए आपको बचाने की क देरा में मिला देता है, अगर यहाँ cancer cell होगा, तो चोट्टा पका उसमें किसी न किसी को खीच के, यह लिम्फ सिस्टम होआ, किसमें मिला दिया है, बलड में, अब उत्रस्चुरा चल गया, बलड में, आप तो अपरेशन करके यहाँ से उड़ा दिया है, और यहाँ पे से अब डॉक्टर क्या करेगा, अब डॉक्टर क्या करेगा, अपनी हिसाब से सोचो डॉक्टर ने कितना प्रियास किया, कितना प्रियास किया, अंदाजा से उसने रेडियेशन दिया यहाँ, अब क्या करेगा, तो एकदम खतरनाक दवाई बनाएगा, केमिकल, क्या बनाएग जितने नए-nya cell है सब को माड़ा लेगा आप उसको बोतल में भरेगा chemical को चड़ा देगा आपके blood में chemical को short cut में chemo बोलते है therapy वही chemical भवा लेक्ट के अब blood में चड़ा देगा अभी भी doctor अंदादी ये तीर चला रहा है कहीं ना कहीं सुसरा blood में अच्या बलड में चढ़ा देगा तो एडी से चोटी तक पहुच जाएगा अब लेकिन उदवईया तो पहचानता नहीं है कि कोन cancer है कोन नहीं मारेगा कमजोर और नए cell को तो उस भक में तो मार देगा किसको cancer cell को तो मारेगा लेकिन हमारे सरीर के अच्छे cell जो अभी नए नए बने हैं या जो कमजोर हैं उनको भी मार देगा उनको भी मार देगा सरीर तब क्या होने लगता है तूटने लगता है सरीर तूटने लगता है डॉक्टर पूरा कोसिस करता है